Hello friend, welcome to glamorous beauty gate. आज मैं त्वचा के लिए अलसी के फ़ायदों के बारे में बात करूंगी, लेकिन इससे पहले मैं एक बार आपको याद दिलाऊं, अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरे आने वाले वीडियो की जानकारी आप तक पहुंच सके। तो आइए हम त्वचा के लिए अलसी के फ़ायदों के बारे में बात करते हैं। मुलायम बेदाग त्वचा की चाहत हर किसी को होती है और इसके लिए लोग तरह तरह के उपाय और घरेलू नुस्खे भी अपनाते हैं। इन्हीं घरेलू उपाय में अगर अलसी को शामिल करें तो त्वचा और खूबसूरत हो सकती है। कील मुहासे किसी को भी हो सकते हैं, इसके लिए लोग कई तरह की क्रीम, फेस वॉश और घरेलू उपाय का प्रयोग करते हैं। इन उपाय में अगर अलसी को शामिल किया जाए तो कुछ हद तक कील मुहासों से छुटकारा पाया जा सकता है। चाहे तो हर रोज़ एक या दो चम्मच अलसी का सेवन करें या फिर इसे फेस मास्क की तरह भी उपयोग कर सकते हैं। अलसी का फेस पैक बनाने के लिए एक चम्मच अलसी का पाउडर लें और तीन से चार चम्मच पानी। आप अलसी के बीज का पाउडर बना लें, यह आपको बाज़ार में भी मिल जाएगा। एक चम्मच अलसी के पाउडर को तीन चम्मच पानी में 10 से 15 मिनट के लिए भिगो दें। कुछ देर बाद आप देखेंगे कि यह चिपचिपा पेस्ट तैयार होने लगा है। अब इस पेस्ट को चेहरे पर लगाएं, फिर इसे सूखने दें। उसके बाद चेहरे को ठंडे पानी से धोकर मॉइस्चराइज़र लगा लें। अलसी पोषक तत्वों से भरपूर होता है। इसमें कई तरह के विटामिन, प्रोटीन और ओमेगा थ्री फैटी एसिड होता है जो त्वचा में निखार ला सकता है। इसके अलावा इसके सेवन से कब्ज की परेशानी भी दूर हो सकती है, जिस कारण शरीर के विषैले पदार्थ बाहर निकलते हैं और कील मुहासों की परेशानी दूर होती है। अलसी गुणों का खजाना है, लेकिन कई लोग आज भी इससे अनजान हैं। अलसी हमारे शरीर को कई बीमारियों से बचाकर स्वस्थ रखने में मदद करती है। शाकाहारी लोगों के लिए अलसी वरदान है, क्योंकि मछली में पाया जाने वाला ओमेगा थ्री फैटी एसिड अलसी में मौजूद होता है। साथ ही इसमें लिग्नेंस, एंटीऑक्सीडेंट, फाइबर व अल्फ़ा लिनोलिक एसिड भी मौजूद होता है, जो शरीर में होने वाली तरह तरह की बीमारियां जैसे डायबिटीज़, दिल की बीमारी, पेट की बीमारी और अन्य कई स्वास्थ्य समस्याओं को कम करते हैं। अलसी के औषधीय गुण मनुष्य के लिए अमृत से कम नहीं है। तो इस तरह से आप अलसी का सेवन भी कर सकते हैं और उसका इस्तेमाल फेस पैक बनाकर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सोरायसिस, एक्जिमा, फोड़े फुंसी, एंटी एजिंग, स्ट्रेच मार्क्स के लिए भी अलसी बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। इसके और फ़ायदों के बारे में जानने के लिए हम और वीडियो बनाएंगे, जिसे आप देखने के लिए चैनल को प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें।